हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे factors of Production का Part-3, जिसके अंदर Part-1 और Part-2 के अंदर हमने डिस्कस किया कि किस तरह से factors of Production के अंदर land, labor, capital, entrepreneur, इन चारों को इम्पोर्टेंट factors of Production के लिए माने जाते हैं। और उसी तरह से इन चारों फैक्टर को एक ऐसा एक इम्पॉर्टेंट स्पेस यहाँ पे इकोनॉमी के अंदर मिला है, जिसकी वजह से ये चारों फैक्टर यहाँ पे इकोनॉमी के अंदर स्टडी करना उतना ही इम्पोर्टेंट बनता है और उनके वैल्यूज़ भी उतने हैं कि इसको हम इग्नोर नहीं कर पाएंगे। जिसके हम Part-1 के अंदर हमने इंट्रोडक्शन देखा और land इस फैक्टर के बारे में हमने डीपली समझने की कोशिश की, एग्जैक्टली land की वैल्यू क्या है और जो प्राइमरी यहाँ पे फैक्टर माना जाता है land को। Part-2 के अंदर हमने डिस्कस किया Labour Factor के बारे में और डिवीजन ऑफ labor, इसके साथ साथ हमने एडवांटेज और डिसएडवांटेज क्या है और फ्यूचर्स इसके Labour Factor के क्या होते हैं, इसके डिस्कस हमने Part-2 के अंदर किए। आज के इस Part-3 के अंदर हम Capital Factor को यहाँ पे डिस्कस करेंगे, जिसको capital is engine of economy माना जाता है। क्यों माना जाता है? क्योंकि अगर हम land और labor के साथ किसी भी Production को ले सकते हैं, बट उसको और भी बेहतर तरीके से टाइम कम, कम टाइम में ज़्यादा Production लेना है तो उसके वजह से हमें capital को इतना वैल्यू हम देते हैं, क्योंकि capital ही Production को और बेहतर तरीके से उसकी जो ग्रोथ है ये बढ़ाने में यहाँ पे हेल्पफुल होता है, इसीलिए ही capital को इंजन ऑफ इकोनॉमी माना जाता है। तो इस तरह से हम देखें, अगर जो Production लेने वाला जो प्रोड्यूसर है उसके पास अगर capital होगा तो वो कोई भी इक्विपमेंट यहाँ पे खरीद सकता है, वो बाय कर सकता है, क्योंकि अगर उसके पास अगर पैसा हो तो पैसा होने की वजह से उसके पास capital होगा तो वो कोई भी इक्विपमेंट उसके Production को लगने वाला खरीद सकता है। तो इस तरह से हम देखें जो capital है इसे माना जाता है मेन प्रोसेस ऑफ Production, जो स्टार्टर स्टार्ट करने के लिए किसी भी सेक्टर को, सेक्टर के अंदर जो Production हमें लेना है उसको स्टार्ट करने के लिए हमें बेसिकली capital चाहिए। ये capital होगा तो ही हम ये प्रोसेस और भी फास्टली कर सकते हैं। तो अगर हम माने कि अगर इस Production factor के अंदर अगर हम capital को अगर ऐड करते हैं तो ये और भी बेहतर तरीके से हमें आउटपुट देगा। तो अगर हम मान लेते हैं कि land, labor, एंटरप्रेन्योर ये तीनों भी अगर, अगर फैक्टर हमारे पास है तो उसके साथ साथ उसको जोड़ हम capital की ऐड करें तो इसकी वजह से हमारा आउटपुट जो आएगा उस Production को लेने के लिए ये कितने परसेंट से यहाँ पे ग्रोथ करेगा, इसकी वजह से ही इस capital को यहाँ पे इतना इम्पोर्टेंट माना जाता है।
हम देखिए पहले के टाइम के अंदर जब यहाँ पे पत्थर के जो इक्विपमेंट होते थे उसको यहाँ पे capital माना जाता था और एक ट्रेडिशनल मेथड के साथ यहाँ पे Production लिया जाता। बट अब के टाइम पीरियड के अंदर मॉडर्न इकोनॉमी के अंदर सभी फैक्टर के अंदर कोई भी Production यहाँ पे इक्विपमेंट ये सभी एकदम फास्टली हो जाते हैं, क्योंकि डेवलप हुआ है यहाँ पे इक्विपमेंट, उनकी जो टेक्नोलॉजी है, मशीनी मशीनरी है, इनका सभी में यहाँ पे डेवलपमेंट होने की वजह से, ये होने की वजह एक ही है क्योंकि यहाँ पे capital यहाँ पे यूज़ हुआ है और उसकी वैल्यू बढ़ बढ़ने की वजह से जो हैंडमेड जो Production लिए जाते थे उनकी स्पीड और एक मशीन पे लेने वाली स्पीड, इनमें जो डिफरेंस है यही हमें इम्पोर्टेंस दिखाता है क्यों capital को इतना इम्पोर्टेंट माना जाता है। क्योंकि एक हैंडमेड पर्सन जो हाथ से कोई भी इक्विपमेंट बनाएगा, Production लिए लेगा, उसकी जो स्पीड और एक मशीनरी मशीन की स्पीड, इसमें जो डिफरेंस है यही कहता है कि क्यों मशीन से होने वाला Production और भी बेहतर तरीके से और फास्टली हो सकता है। Capital की जो यहाँ पे इक्विपमेंट है, यहाँ पे उसकी जो ज़रूरत है, ये स्पेशली इंडस्ट्री सेक्टर के अंदर capital को यहाँ पे इम्पोर्टेंट माना जाता है और उसके वजह से ही मॉडर्न Production के अंदर Capital Production इसे कहा जाता है। तो हम जनरली देखें तो यहाँ पे मनी को हम capital मानते हैं। तो यहाँ पे इकोनॉमी के अंदर यहाँ पे जो capital है इसकी डेफिनेशन पूरी तरीके से अलग है, क्योंकि यहाँ पे मनी यहाँ पे capital हो सकता है बट ये capital मनी नहीं हो सकता। अगर एग्जांपल ले, हम समझे कि मनीष है, ये मनीष को यहाँ पे बिजनेस इन्वेस्टमेंट करना है तो उसको इन्वेस्ट करना है होटल लाइन के अंदर, तो उसके लिए उसको होटल एक ओपन करना है तो उसके लिए उसको टेन लाख की ज़रूरत है। तो यहाँ पे वो खुद का बिजनेस करने के लिए उसको इन्वेस्टमेंट करना है, क्योंकि सभी चीज़ें लगेंगे, जगह लगेगी, लोग लगेंगे, इक्विपमेंट लगेगी, सभी यहाँ पे जो ज़रूरत है, यहाँ पे होटल को जितना यहाँ पे जो इक्विपमेंट है वो सभी लगेगा उसको ये बिजनेस इन्वेस्टमेंट करने के लिए उसको टेन लाख की ज़रूरत है। जो उसका बिजनेस करने के लिए उसको होटल यहाँ पे चालू करने के लिए उसको टेन लाख की ज़रूरत है। उसके अपोजिट हम देखें समीर है, उसको बिजनेस इन्वेस्टमेंट करना है तो उसको इन्वेस्टमेंट करने के लिए फैक्ट्री उसे ओपन करना है तो उसको फिफ्टी लाख यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना ज़रूरी है, क्योंकि फैक्ट्री के अंदर बड़े-बड़े मशीनरी आएंगी, यहाँ पे बड़े ज़्यादा लोग लगेंगे, मैनेजमेंट होगा, इन सभी का यहाँ पे जो स्टार्ट करने के लिए उसको फिफ्टी लाख यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना है। तो समीर को फिफ्टी लाख यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना है और मनीष को होटल यहाँ पे स्टार्ट करने के लिए टेन लाख की ज़रूरत है। तो दोनों का माइंडसेट यहाँ पे बिजनेस इन्वेस्टमेंट के लिए है, बट उनकी ज़रूरत देखे तो मनीष यहाँ पे टेन लाख से यहाँ पे एक होटल खरीदे, ओपन करेगा, तो समीर के बारे में उसके केस में होता है कि इन्वेस्ट करता है वो फैक्ट्री के अंदर, तो उसकी ज़रूरत एकदम लार्ज लाइन है, लार्ज लाइन से होगी और उसका बिजनेस इन्वेस्टमेंट ज़्यादा है। तो इन दोनों का जो डिफरेंस है, ये दोनों एक बिजनेस स्टार्ट करने के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। तो इन दोनों के बारे में हम सोचें तो हमें पता चलता है कि मनी इज़ अ capital हो सकता है, बट यहाँ पे capital ये मनी नहीं मान सकते, क्योंकि मनी हमें हेल्प करता है capital बनाने के लिए, और ये capital जब बनता है तो ये capital हमें इक्विपमेंट को यहाँ पे हम नज़दीक लाते हैं, जिससे रॉ मटेरियल होगा, मशीन, मशीनरी होंगे, सेट्स होंगे, बिल्डिंग होंगे, मोटर्स होंगे, फर्टिलाइज़र्स होंगे, होंगे, ये सभी का यहाँ पे हम यहाँ पे इक्विपमेंट यहाँ पे उस इन्वेस्टमेंट करते हैं बिजनेस के लिए। तो उसकी जो ज़रूरत है, ये ज़रूरत पैसे से तो हो सकती है क्योंकि पैसे से capital मान सकते हैं, बट ये capital मनी नहीं हो सकता, क्योंकि ये जो इक्विपमेंट है ये सब हमें Production लेने के लिए हेल्प करते हैं। तो हम वो जो रॉ मटेरियल है, मशीनरी है, इसको खरीदते हैं पैसे से, तो ये हमारा capital बनता है, क्योंकि ये जो capital है, ये capital हमें Production लेने के लिए वन बाय वन ऐसे Production हम जब लेंगे तो उसको capital कहते हैं। तो capital ये मनी नहीं हम मान सकते। तो हम समझे क्या, तो ये capital एग्जैक्टली इसी को हम क्या समझे, उसकी इन शॉर्टली अगर हम समझे तो एक मैन मेड जो यहाँ पे सिचुएशन होती है उसे हम capital मानते हैं, क्योंकि ह्यूमन जो अर्न करता है वो खुद जब बनाता है एक ऐसी सिचुएशन को, उसको हम capital कहेंगे। और ये capital ये हेल्पफुल होता है उसको इंक्रीज करने के लिए, Production बनाने के लिए। तो ये मैनमेड होता है, capital मैनमेड होता है और वो हेल्प करता है Production लेने को। ऐसे सिचुएशन को हम capital कहते हैं। अब इस सिचुएशन के अंदर हम capital को और भी ब्राइटली करें तो ये हमें पता चलता है कि ये मैनमेड है, क्योंकि capital ह्यूमन की ज़रूरत पूरी करने के लिए ही वो खुद एक capital बनाता है और वो Production उसको देने के लिए हेल्प करता है। तो हम अगर इंक्लूड करें ऐसी चीज़ें जो यहाँ पे उसको नेचर से मिलता है, जैसे land है, रिवर है, माउंटेन है, फॉरेस्ट है, माइंस है, सनलाइट है, एयर है, ये सभी फ्रीली मिलते हैं उसको नेचर के द्वारा। तो इसे हम, ये ज़रूरत तो आती है ह्यूमन को, बट ये मैन मेड नहीं है, इसकी वजह से ये सभी को हम यहाँ पे capital नहीं मान सकते। और दूसरी बात, जो ह्यूमन से खुद यहाँ पे अर्न करना चाहिए, क्योंकि वो खुद बनाना चाहिए और ये फ्रीली हो चाहिए। या हम कहें कि यहाँ पे जब, जब इंसान ने या ह्यूमन ने जो उसका Production लेने के लिए ऐसे इक्विपमेंट बनाए हैं जिसे हम capital कहते हैं, अगर वो रॉ मटेरियल में होगा या सेकेंड स्टेज होगा, उसका फाइनल यहाँ पे जो Production अगर नहीं है उसका भी हम उसको मॉडिफाई करके उसको और भी किसी यहाँ पे Production के अंदर ले सकते हैं, तो उसको हम यहाँ पे उसके लिए capital मान सकते हैं। बट अगर वो Production रॉ मटेरियल से फाइनली अगर किसी प्रोडक्ट में अगर जाता है तो उसे हम उसे कंज्यूम कर सकते हैं, तो उसको हम यूज़ नहीं कर पाएंगे capital के द्वारा। तो इसके अंदर हम देखें कि जो क्लॉथ है, फूड है, फर्नीचर है, फ़ैन है, टीवी है, इन सभी का जो रॉ मटेरियल से ये क्रिएट होते हैं फाइनल प्रोडक्ट के बारे में, तो ये capital नहीं मान सकते।
तो हम समझे तो जो capital है, ये capital यहाँ पे अगर वो कंजम्पशन goods होंगे तो उसे हम capital नहीं मानेंगे। अगर वो अगर वो फाइनल Production के अंदर अगर आएगा तब ही उसे हम ये capital नहीं मानेंगे। अगर उसमें अगर मॉडिफाई अगर हम कर सकते हैं और उसको और भी नए Production के अंदर ले सकते हैं तो उसे हम यहाँ पे capital मान सकते हैं। इस कॉन्सेप्ट को और भी बेहतर तरीके से हम समझे तो हमें ये भी पता चलेगा, अगर ऐसे टाइम पीरियड के अंदर हम समझे कि ऐसे इंक्लूड किया जाएगा कि एक ऐसी goods भी है जहाँ पे उसको capital भी मान सकते हैं और उसे capital नहीं भी मान सकते हैं। तो अगर ये कैसे हो सकता है, तो ये होगा अगर हमें कंजप्शन करने का जो फूड्स होते हैं ये अगर ईटेबल है तो उसे हम capital नहीं मान सकते। अगर हमने ऐसे सीड्स यहाँ पे बनाए हैं जो रॉ मटेरियल की तरह से हम यूज़ करेंगे और वो कल्टीवेशन के लिए यूज़ होगा तो उसे हम capital मान सकते हैं। दूसरा एग्जाम्पल और भी दे सकते हैं जहाँ पे एक टी मेकर है जो एक चाय वाला है, अगर समझे कि वो उसके दुकान से या घर से आने जाने के लिए वो बाइक का यूज़ करता है, जिसका वो जो मोटर व्हीकल है इसको यूज़ करता है, तो उसका यूज़ अगर वो बिजनेस के लिए अगर नहीं करता है तो उसका हम ये मोटरसाइकिल को हम capital नहीं मान सकते। अगर हम समझे कि अगर अगर वही इंसान उसकी जो मोटरसाइकिल है इसे वो यूज़ करेगा होम टू होम यहाँ पे डिलीवरी करने के लिए, चाय की डिलीवरी करने के लिए होम टू होम जाके वो बेचेगा, तो उससे उसका जो मुनाफा होगा, जो प्रॉफिट होगा, इसे इसके वजह से उसको बेनिफिट उसका मिलेगा, तो उसको हम capital मान सकते हैं। तो इनमें जो डिफरेंस है यही कहेगा कि वो सिर्फ और सिर्फ बाइक मोटरसाइकिल का यूज़ जो व्हीकल है वो सिर्फ घर से उसके टी स्टॉल जो है वहाँ तक जाने के लिए, वो वहाँ से घर जाने के लिए ही यूज़ करता है। उसका यूज़ यहाँ पे उस उसके बिजनेस के लिए नहीं हो रहा है, तो उस उसे हम वो मोटरसाइकिल को हम capital नहीं मानेंगे। बट वो उसके यूज़ अगर उसके बिजनेस के लिए यूज़ कर रहा है, उसके आने जाने का जो यहाँ पे डोर टू डोर यहाँ पे जो सर्विस देगा, उस सर्विस की वजह से उसकी इफिशियंसी भी बढ़ेगी और उसका बिजनेस भी ग्रोथ करेगा। तो उसके मोटरसाइकिल की वजह से उसको बिजनेस के अंदर जो चेंजेस हुआ है, उसका जो ग्रोथ हुआ है, तो उसके वजह से ये capital हम मोटरसाइकिल को, व्हीकल को हम मानेंगे। तो ये जो डिफरेंस है, ये डिफरेंस ही ये कहता है कि मेनली दो ही है। यहाँ पे वो कहता है कि capital जो मैनमेड है और दूसरा कि वो प्रोडक्टिव होना चाहिए। यहाँ हम उसे फाइनल Production नहीं मान सकते, उसका यूज़ उसके Production लेने के लिए उसको हेल्प करेगा। इन दोनों कॉन्सेप्ट को मेनली यहाँ पे समझा जाएगा, उसे capital मानेंगे।
तो इस तरह से जो डेफिनेशन है, डेफिनेशन हमें यही कहता है Capital के बारे में। डेफिनेशन हमें इस तरह से फर्स्टली है, capital is a defined as a produce means of production. यहाँ पे जो Production लेने के जो फैक्टर है उनमें से एक जो इम्पोर्टेंट फैक्टर यहाँ पे Capital को माना जाता है और उससे वो Production लेने में हेल्प करता है, तो उसे हम Capital मानेंगे। डेफिनेशन सेकेंड यहाँ पे कहता है capital refer to the stock of capital asset which the yield in income. Capital goods का जो स्टॉक है ये उसे उस इंसान को या हम कहें उस Production लेने वाले का जो इनकम है, इनकम में इंक्रीज करता है। Refer to the stock of the capital asset which the yield in income, उसके इनकम में अगर चेंज होगा, होगा जो ग्रोथ करेगा तो उसे हम Capital मानते हैं। इस तरह से हम समझेंगे कि फीचर्स ऑफ Capital की क्या यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, जिससे Capital और भी हमें समझने को हेल्प होगा कि एग्जैक्टली Capital की वैल्यूज इतनी क्यों है। इसमें फर्स्ट है फीचर्स, जिसमें मानेंगे capital is man made factor. यहाँ पे जो Capital है ये मैन मेड होगा, क्योंकि यहाँ पे नेचर से मिलने वाला जो रिसोर्सेस है इसको इंक्लूड यहाँ पे Capital के द्वारा नहीं मान, माना जाएगा। यहाँ पे Capital को यहाँ पे मैन मेड है, जो मैन है, ह्यूमन है, अपनी ज़रूरत पूरी करने के लिए एक Capital को यहाँ पे तैयार करता है और उसका यूज़ उसके Production को ग्रोथ देने को और भी बेहतर तरीके से लेने के लिए यहाँ पे Capital की ज़रूरत पड़ती है। तो हम समझे जो Capital है ये मैन मेड फैक्टर होते हैं और ये अगर Capital को अगर हम यूज़ करेंगे तो उससे हम Production को और भी बेहतर तरीके से उसको और भी फास्टली यहाँ पे Production लिया जाएगा। अगर हम समझे कि जो factors of Production है उसमें land, labor, एंटरप्रेन्योर, इनके साथ साथ अगर हम Capital को अगर ऐड करते हैं तो इसके वजह से Production और भी बेहतर तरीके से यहाँ पे हमें ग्रोथ देता हुआ उसके परसेंटेज से यहाँ पे बढ़ता हुआ दिखाई देगा। एग्जाम्पल के लिए अगर माने कि अगर हमें मशीनरी अगर तैयार करना है तो उसके लिए हमें रॉ आयरन लगेंगे और उसके वजह से हम हेल्प लेंगे यहाँ पे labor का। अगर labor इसके हेल्प से अगर हम लोखंड से हेल्प से हम मशीनरी बनाएंगे तो इसे हम मशीनरी बन पाएगी और ये मशीनरी हमारे Production को यहाँ पे हेल्प करेगी बढ़ाने के लिए। सेकंड एग्जांपल, अगर इलेक्ट्रिसिटी अगर हमें बनानी है तो इलेक्ट्रिसिटी को यहाँ पे रिवर वाटर से हम यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी बना सकते हैं, तो उसके लिए इक्विपमेंट लगेंगे यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी तैयार करने के लिए, तो उसके वजह से हम Capital यहाँ पे क्रिएट कर पाते हैं क्योंकि हमें Production लेने, लेने के लिए। सेकेंड पॉइंट कहता है जो फीचर्स है वो कहता है capital is apathic factor या हम कहें डिप्रेस factor of Production.
इस कॉन्सेप्ट के अंदर ये क्लियर करता है कि capital ये इनएक्टिव फैक्टर माना जाता है, वो खुद ब खुद यहाँ पे एक्टिव मोड के अंदर फैक्टर यहाँ पे Production के लिए यहाँ पे वर्क नहीं करता। Labor यहाँ पे उसको हेल्प लेता है Labor की, और उसके वजह से ह्यूमन एक अपनी ग्रोथ को बढ़ाने के लिए capital जनरेट करता है। तो यहाँ पे वो खुद ब खुद यहाँ पे वर्क नहीं करता, सेल्फ मोटिवेट नहीं होता है, यहाँ पे Labor के साथ साथ capital ग्रोथ देता हुआ दिखाई देता है। अगर हम समझे कि अगर विदाउट capital अगर किसी इंसान ने, Labor ने अगर वर्क करता है तो उसे हार्ड वर्क कहेंगे, अगर capital का यूज़ करेंगे तो उसको स्मार्ट वर्क कहेंगे। अगर हम एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर देखेंगे तो अगर कल्टीवेशन करना है एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर तो ट्रेडिशनल मेथड के साथ हमें बहुत ही हार्ड वर्क करना पड़ेगा। बट अगर एग्रीकल्चर सेक्टर के अंदर हम कल्टीवेशन करेंगे ट्रैक्टर के साथ तो उसे स्मार्ट वर्क कहा जाएगा, जिसके Production के अंदर दोनों में जो डिफरेंस है यही दिखाता है कि capital क्यों यहाँ पे खुद ब खुद यहाँ पे वर्क नहीं करता, वो अपैंथिक फैक्टर माना जाता है। यहाँ पे जो थर्ड यहाँ पे फीचर्स है वो कहता है capital has a high mobility. यहाँ पे जो capital है एक प्लेस से दूसरे प्लेस को ईजिली यहाँ पे ट्रांसफ़र हो सकता है, उसकी जो मूवमेंट है ये एक जगह से दूसरी जगह ईजिली हो सकता है। क्योंकि कंपैरिजन देखें कि जितने अदर जो फैक्टर है यहाँ पे उससे capital और भी फास्टर यहाँ पे फैक्टर माना जाता है, क्योंकि capital एक ऐसा यहाँ पे जो इक्विपमेंट है, फैक्टर है, उसको अटैचमेंट नहीं होता। जिस तरह से इंसान को अपने एरिया से, अपने फैमिली से, अपने बच्चों लोग से, अपने वाइफ से, अपने माँ बाप से जो अटैचमेंट होता है, उनको जो लव होता है, उनकी अटैचमेंट की वजह से उसकी मूवमेंट, मोबिलिटी यहाँ पे लेस होती है। बट ये capital के बारे में ऐसा नहीं होता। Capital यहाँ पे पूरी तरीके से यहाँ पे पूरी हाईली मोबिलिटी होता है, क्योंकि उसको अटैचमेंट नहीं होता है। एग्जाम्पल अमेरिका, जापान, इनकी टेक्नोलॉजी को हम यहाँ पे इंडिया के अंदर शिफ्ट कर सकते हैं। ये जो शिफ्ट होने की जो सिचुएशन है ये क्यों होगा? क्योंकि इंटरेस्ट यहाँ पे अर्न करता हुआ दिखाई देता है, क्योंकि capital को मिलता है इंटरेस्ट। तो यहाँ पे जितना ज़्यादा इंटरेस्ट होगा उतना उसका मूवमेंट यहाँ पे इन्वेस्टमेंट यहाँ पे हमें दिखाई देता है और ये capital मूवमेंट करता हुआ दिखाई देता है। इसका एग्जाम्पल अगर हम देखें, फॉरेन कंपनी का इन्वेस्टमेंट इंडिया में ज़्यादा हुआ है और उसकी रिजल्ट हम देखें, जो ऐसे भी कंपनी है जिनको यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करके अर्निंग ज़्यादा हुई है, उनका प्रॉफिट ज़्यादा हुआ है। तो ऐसी कौन सी कंपनी है जहाँ पे फॉरेन कंपनी की कंपनी ने इंडिया के अंदर इन्वेस्टमेंट किया है, जिसमें शेल कंपनी है, सीमेंस है, आईबीएम कंपनी है, वोडाफोन है, सैमसंग, एलजी, इन सभी फॉरेन कंपनी ने यहाँ पे इंडिया के अंदर इन्वेस्टमेंट किया, क्योंकि उनको उनके पास अवेलेबल होने वाला जो capital है, ये capital उनको अपॉर्चुनिटी मिली इन्वेस्टमेंट करने के लिए, जो इंटरेस्ट उनको ज़्यादा मिलेगा।
नेक्स्ट फीचर हमें कहता है capital is elastic factor. Capital को इलास्टिक फैक्टर माना जाता है क्योंकि capital ये डिपेंड करता है इनकम पे। अगर इनकम ज़्यादा बढ़ेगा तो उसकी वजह से capital को यहाँ पे डिमांड होगा, क्योंकि क्योंकि यहाँ पे Production लेने वाला ज़्यादा दिखता है तो उनको इन्वेस्टमेंट करने के लिए capital की ज़रूरत मिलती है। यहाँ पे जो अगर डिमांड अगर ज़्यादा बढ़ेगा capital का, capital बनाना बढ़ाना है तो उसके लिए डिमांड भी होगा, तो डिमांड अगर बढ़ता है तब ये capital की वैल्यू यहाँ पे और भी ज़्यादा बेहतर तरीके से बढ़ती हुई दिखाई देती है। अगर डिमांड अगर कम होगी तो capital की डिमांड भी यहाँ पे कम होगी, क्योंकि यहाँ पे प्रॉफिट यहाँ पे डिपेंड करता है इनकम पे। अगर इनकम ज़्यादा करने के लिए capital की ज़रूरत है, अगर आगे बढ़ना है अपना जो Production सेक्टर है उनको और भी ग्रोथ देना है तो उसके लिए capital इक्विपमेंट तैयार करने के लिए capital की ज़रूरत होती है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा कहता है capital factor is indirect use for consumption, क्योंकि यहाँ पे जो capital की डिमांड है ये डिमांड डायरेक्टली नहीं होती, इनडायरेक्टली यहाँ पे capital को डिमांड होता है फॉर यूज कंजम्पशन, क्योंकि capital goods और कंजम्पशन goods ये दोनों भी डिफरेंस होते हैं, क्योंकि कंजम्पशन goods हम डायरेक्टली कंज्यूम करते हैं, capital goods ये Production बढ़ाने में हेल्प करती है। तो यहाँ पे capital goods अलग होते हैं, कंजम्पशन goods अलग होते हैं। यहाँ पे तो हम देखें जो capital goods है ये हेल्प करते हैं उस कंजम्पशन goods को बढ़ाने के लिए, उनका Production लेने के लिए। एग्जाम्पल, अगर क्लॉथ की अगर डिमांड बढ़ती है, कपड़े की डिमांड बढ़ती है, तो यहाँ पे इनडायरेक्टली डिमांड बढ़ती है मशीनरी की। जो क्लॉथ यहाँ पे जो प्रोड्यूस करने वाली मशीन जो होते हैं उनकी डिमांड बढ़ती है, क्योंकि मशीन क्यों उनकी डिमांड बढ़ी, क्योंकि क्लॉथ की डिमांड बढ़ी है। या अगर हम कहें कि शुगर की डिमांड बढ़ी है, शुगर की डिमांड क्यों बढ़ती है, क्योंकि उसको प्रोड्यूस करने वाली जो मशीनरी होती है उनकी डिमांड बढ़ी है। तो यहाँ पे शुगर की डिमांड डायरेक्टली होती है और शुगर बनाने वाली मशीन की जो डिमांड है वो इनडायरेक्टली बनती है। तो यहाँ पे क्लॉथ की जो डिमांड है ये क्लॉथ की डिमांड डायरेक्टली है और क्लॉथ की मशीन की जो डिमांड है वो इनडायरेक्टली है। तो यहाँ पे capital सेक्टर के अंदर capital goods और कंजम्पशन goods ये दोनों भी डिफरेंस है। कंजम्पशन goods की डिमांड डायरेक्टली होती है, capital goods की डिमांड इनडायरेक्टली होती है। तो हम समझे जो capital यहाँ पे हेल्प करता है जो मशीनरी की डिमांड यहाँ पे इनडायरेक्टली क्रिएट करने के लिए, जो capital है ये capital हमें इनडायरेक्टली यहाँ पे उसकी इक्विपमेंट क्या है, मशीनरी है, रॉ मटेरियल है, इनकी जो कंजम्पशन की डिमांड बढ़ेगी तो वो कंजम्पशन बनाने वाली जो मशीनरी है, जो इक्विपमेंट है, उनकी इनडायरेक्टली डिमांड बढ़ती हुई दिखाई देती है। नेक्स्ट पॉइंट कहता है प्रोडक्टिव फैक्टर। Capital को यहाँ पे प्रोडक्टिव फैक्टर माना जाता है क्योंकि capital यहाँ पे वर्क करता है Production लेने के लिए, जो उसकी इंटरेस्ट बढ़ती है। Capital अगर हमें यहाँ पे इंक्लूड करता है क्योंकि इंटरेस्ट उस पर ज़्यादा मिलता है और उसकी वजह से ये प्रोडक्टिव फैक्टर माना जाता है। तो हम समझे कि capital यहाँ पे इन सभी फैक्टर के साथ साथ ये और भी बेहतर तरीके से यहाँ पे प्रोडक्टिव फैक्टर माना जाता है और उसके लिए ये डायरेक्टली यहाँ पे वेरी फास्ट यहाँ पे रिजल्ट देता हुआ दिखाई देता है। क्योंकि ये कॉन्सेप्ट और भी क्लियर करें तो हम समझे कि हेवी और फिजिकली वर्क जो हार्ड वर्क होते हैं, ऐसी जगह पे अगर हमें और भी बेहतर तरीके से इजीली काम और फास्टली अगर करना है तो उसके लिए capital की ज़रूरत है। और ये capital हम इक्विपमेंट तैयार करेंगे, जहाँ पे बड़े-बड़े मशीनरी है, यहाँ पे क्रेन होगा, जेसीबी होगा, जो, अ, रोड रोलर होंगे, ये सभी का ज़रूरत यहाँ पे फिजिकली और हेवी सेक्टर के अंदर काम करता है, जिनकी मशीनरी फैक्ट्री के अंदर यहाँ पे इम्पोर्टेंट माना जाता है। तो इसकी वजह से ये हेवीली और फिजिकली हार्ड काम यहाँ पे हम capital के द्वारा जो capital इक्विपमेंट होंगे उसके साथ साथ हम बेहतर तरीके से इजीली और फास्टर यहाँ पे रिजल्ट देंगे। नेक्स्ट पॉइंट हमें कहता है capital is temporary in nature. Capital जो यहाँ पे जो माना जाता है, जो फैक्टर है, ये टेम्पररी यहाँ पे यूज़ होता हुआ दिखाई देता है। यहाँ पे हम देखें जो नेचर है, नेचर के अंदर जितने भी हमें इंपॉर्टेंट हमें रिसोर्सेज मिलते हैं, ये सभी कभी भी डिस्ट्रॉय नहीं होने वाले होते हैं और ये परमानेंट होते हैं। तो इसके साथ हम कितना भी यूज़ करें नेचर के साथ तो ये कभी भी डिस्ट्रॉय नहीं होता। हाँ, वो अलग सी बात है जहाँ पे उसकी जो लिमिटेड रिसोर्सेज है ये कम होने की वजह से ये नेचर यहाँ पे हमें लिमिटेड देता हुआ दिखाई देता, बट ऑलमोस्ट सभी जो रिसोर्सेज होंगे ये हमें अनलिमिटेड नेचर के द्वारा मिलते हैं। बट कंपैरिजन हम देखें, capital एक ऐसा मैनमेड यहाँ पे जो बनाया जाता है और उसके वजह से ये टेम्पररी होता है। यहाँ पे उसकी ह्यूमन की ज़रूरत पूरी करने के लिए ये capital को यहाँ पे इनोवेशन किया जाता है। हम समझे कि capital ये हेल्प करता है उसकी जो Production लेने के लिए उसको क्या-क्या इक्विपमेंट लगेंगे, उसको क्या यहाँ पे जो ज़रूरत है उसको लेने के लिए मनी से हम capital यहाँ पे ले सकते हैं और ये capital ये टेम्परेरी उसकी ज़रूरत पूरी करने के लिए होता है। और कंपैरिजन देखें जो नेचर है, ये नेचर हमें यहाँ पे परमानेंट है और capital ये टेम्पररी हमें मिलता हुआ दिखाई देता है। नेक्स्ट पॉइंट कहता है capital is variable factor. Capital ये मोबिलिटी दिखाई देती है और जिस तरह से जहाँ पे उसकी ज़रूरत ज़्यादा है वहाँ पे वो ईजिली एक प्लेस से दूसरे प्लेस को यहाँ पे शिफ्ट होता हुआ दिखाई देता है। बट land एक ऐसा सेक्टर है जो फैक्टर माना जाता है, वेरिएबल नहीं होता है, वो फिक्स होता है। तो उसके साथ साथ हम देखें जो आंट्रप्रेन्योर है, labor है, ये लेस यहाँ पे जो उसकी मोबिलिटी दिखाई देती है। तो capital ये उन कंपैरिजनली capital ये पूरी तरीके से वेरिएबल फैक्टर माना जाता है। नेक्स्ट पॉइंट हमें कहता है capital is store up by labour. यहाँ पे जो capital है ये स्टोर किया जाता है सिर्फ और सिर्फ labor के द्वारा, क्योंकि ये capital ये मैन मेड होता है, ये नेचर मेड नहीं होने की वजह से सिर्फ और सिर्फ इसको स्टोर कर सकता है सिर्फ और सिर्फ labor, क्योंकि जिस तरह से उसकी इक्विपमेंट है, उसकी ज़रूरत है, उसकी इफिशियंसी को और भी ग्रोथ देने के लिए capital उसको हेल्प करता है उसकी ग्रोथ को देने के लिए। तो ये capital ये मैन मेड सिचुएशन को क्रिएट करता हुआ दिखाई देता है। जो ह्यूमन है उनकी ज़रूरत किस तरह से पूरी करना है तो उसके लिए ह्यूमन ने अपनी ज़रूरत पूरी करने के लिए capital इस फैक्टर को यहाँ पे तैयार किया हुआ दिखाई देता है। इस तरह से हमारा जो नेक्स्ट यहाँ पे पॉइंट बनता है टाइप्स ऑफ capital. यहाँ पे capital के टाइप्स यहाँ पे तीन टाइप से हम इसे देखेंगे, यहाँ पे उसकी इंक्लूड किए जाते हैं। फर्स्टली है टाइप्स ऑफ capital, जिसमें कहा जाएगा अकॉर्डिंग टू ओनरशिप। यहाँ पे ओनरशिप को डिपेंड करेगा capital किस तरह से है, वो प्राइवेट है या पब्लिक है। सेकेंड अकॉर्डिंग टू ड्यूरेबिलिटी, यहाँ पे किस तरह से उसकी ड्यूरेबल है, कांस्टेंट capital है या वेरिएबल capital है, उस तरह से उसको यहाँ पे क्लियर किया जाएगा। और थर्ड यहाँ पे जो टाइप्स है वो कहता है अकॉर्डिंग टू यूजेस। अभी जो capital है ये किस तरह से यहाँ पे यूज़ किया जाएगा, या पर्टिकुलरली यूजफुल capital किया जाएगा, वेरियस या मल्टीपल यूज यहाँ पे capital का किया जाएगा। तो यहाँ पे इसके तीन टाइप्स को हम उसके दो दो सब टाइप्स यहाँ पे इसे डिस्कस करेंगे एग्जैक्टली किस तरह से उसको माना जाता है। यहाँ पे फर्स्टली जो है अकॉर्डिंग टू ओनरशिप, इसमें यहाँ पे उसके दो सब टाइप्स बनते हैं। यहाँ पे प्राइवेट capital भी माना जाएगा और पब्लिक capital भी माना जाएगा। तो यहाँ पे प्राइवेट capital क्या होता है, जो capital यूज़ किया जाता है एक इंडिविजुअल पर्सन के द्वारा या एक ट्रस्ट के द्वारा। तो यहाँ पे जब इनकम यहाँ पे बनती है तो उसका इनकम का बेनिफिट उसी इंडिविजुअल, इस इनकम का जो बेनिफिट है उस इंडिविजुअल पर्सन को ही मिलता है, तो इसे प्राइवेट capital माना जाएगा। या हम कहें ओन फैक्ट्री है, कार है, उसके एक पर्सन के इंडिविजुअल पर्सन के शेयर है, डिपॉजिट उसके बैंक के अंदर है, तो इससे मिलने वाला जो capital का बेनिफिट उसको सिर्फ और सिर्फ उस इंडिविजुअल पर्सन को ही मिलेगा, तो ये उसे प्राइवेट capital माना जाएगा। सेकंड जो यहाँ पे सब टाइप्स है वो कहता है पब्लिक capital. पब्लिक capital ये किसी एक कंट्री का हो सकता है, जिस यहाँ पे हम कहेंगे कि जो रिलेट करता है capital टू इस नेशन, और उससे मिलने वाला जो इनकम है उस कंट्री के लिए ही यूज़ किया जाएगा, तो इसे हम पब्लिक capital माना मान सकते हैं। जिस तरह से एग्जांपल लेंगे तो रेलवे है, डैम है, रोड है, वॉर कंडीशन की इक्विपमेंट है, ये सभी का यहाँ पे हम देखें तो ये पब्लिक capital के अंदर आता है, क्योंकि वो पब्लिक capital यहाँ पे उस नेशन के लिए ही यूज़ किया जाता है और उससे आने वाला जो इनकम है वो भी उस कंट्री के लिए ही यूज़ किया जाएगा। ये किसी इंडिविजुअल पर्सन के लिए या ट्रस्ट के लिए नहीं यूज़ किया जाएगा, ये सभी लोगों के लिए इक्वली ट्रीट करता हुआ दिखाई देता है और इसीलिए इसे पब्लिक capital कहा जाएगा। सेकंड यहाँ पे जो टाइप है उसे कहेंगे अकॉर्डिंग टू ड्यूरेबिलिटी। उसके ड्यूरेबल कितना है उससे ही यहाँ पे यहाँ पे इंक्लूड होता है वो कांस्टेंट capital है या वेरिएबल capital है। तो यहाँ पे उसके सब टाइप्स यहाँ पे ड्यूरेबिलिटी के फर्स्टली आएगा यहाँ पे कांस्टेंट capital और सेकंड वेरिएबल capital. यहाँ पे जो कांस्टेंट capital है उसे हम कहेंगे कि एक बार उसे यूज़ करेंगे तो उसका ड्यूरेबल यहाँ पे लॉन्ग टाइम रहता है, या हम कहें कि एक बार उसको यूज़ करें उसका हमें जो मिलने वाला बेनिफिट है ये लॉन्ग टाइम के अंदर हमें मिलता है और ये कभी डिस्ट्रॉय नहीं होता। एग्जाम्पल किसी Production के लिए हमने अगर बिल्डिंग बनाई है, फैक्ट्री बनाई है, या Production लेने के लिए मशीनरी हमने खरीदी है, या हमने कार व्हीकल हमारे Production को बढ़ाने के लिए यूज़ किया है, तो उसे हम कांस्टेंट capital मानते हैं, क्योंकि एक बार हम उसे खरीद ले तो उसका यूज़ हम लाइफ टाइम कर सकते हैं या हम उसको लॉन्ग टाइम को यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं, तो उसे कांस्टेंट capital माना जाएगा। सेकंड सब टाइप जो है उसे कहेंगे वेरिएबल capital. यहाँ पे एक बार यूज़ करें और वो यहाँ पे उस टाइम पीरियड के अंदर ही यहाँ पे ख़त्म होता है, तो उसे हम शॉर्ट टाइम पीरियड का वेरिएबल capital कहेंगे। तो अगर हम कहें कि ये एक बार यूज़ करें तो वो उसी टाइम पे उसका वैल्यू उसकी ख़त्म होती है। जैसे जैसे रॉ मटेरियल हो, फ्यूल हो, सीड्स हो, इसे एक बार एक Production लेने के लिए यूज़ करेंगे तो उसका फिर यहाँ पे यूज़ नहीं कर पाएंगे। अगर कॉटन है, कॉटन हमें उसको यूज़ होता है शर्ट बनाने के लिए, तो हम कॉटन का शर्ट बनाएंगे, बट हम शर्ट का कॉटन को यहाँ पे कन्वर्ट नहीं कर पाएंगे। तो ये वेरिएबल capital होता है जो शॉर्ट टर्म पीरियड के अंदर एक वन टाइम ही उसे यूज़ कर सकते हैं। एक बार यूज़ किया तो दूसरे टाइम हम उसे यूज़ नहीं कर पाएंगे। और यहाँ पे जो थर्ड यहाँ पे जो टाइप कहेगा capital का, वो कहता है अकॉर्डिंग टू यूजेस। अभी किस तरह से यूज़ किए जाएंगे उसके भी सब टाइप यहाँ पे दिखाई देते हैं। एक फर्स्टली है पर्टिकुलर यूजफुल capital और सेकंड मल्टीपल या वेरियस capital. इन दोनों का जो डिफरेंस है इसमें हम देखेंगे। इसमें फर्स्टली है पर्टिकुलर यूजफुल capital. यहाँ पे ऐसे एक ऐसे किसी प्रोजेक्ट को या हम हमें टास्क पूरा करना है तो उसको उसी समय के लिए उसका यूज़ पर्टिकुलर उसका ही यहाँ पे capital यूज़ होगा। तो हम दूसरा कोई भी ऑप्शन यहाँ पे उस capital के या प्रोजेक्ट को बनाने के लिए उसका capital यहाँ पे यूज़ नहीं कर पाएंगे। एग्जाम्पल और भी बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। रेलवे ट्रैक है, रेलवे ट्रैक बनाना है तो उसका यूज़ हम ट्रेन चलाने के लिए ही यूज़ करेंगे, वो रेलवे ट्रैक का और यूज़ किसी के लिए नहीं कर पाएंगे। या हम कहेंगे कि जो सिनेमा प्रोजेक्ट होते हैं, ये प्रोजेक्ट उसी एक ही जो सिनेमा है उसको रिलीज़ करने के लिए ही यूज़ कर पाएंगे। कंप्यूटर है, कंप्यूटर बनाने के लिए उस पर्टिकुलर उसको जो लगने वाला capital है एक कंप्यूटर के लिए, वही उसका पार्ट हम खरीदने के लिए, इक्विपमेंट लेने के लिए कंप्यूटर बना पाएंगे। एक मशीनरी है, वो मशीनरी बनाने के लिए हम उसके लगने वाले जो पर्टिकुलर जो हमें लगने वाले इक्विपमेंट है वो पर्टिकुलर यूज़ ये capital मशीनरी के लिए ही होगा, उसके लिए अदर यहाँ पे यूज़ नहीं हो पाएगा, तो उसे हम पर्टिकुलर यूजफुल capital मानते हैं। सेकेंड यहाँ पे सब टाइप है जो यूजेस का कहता है मल्टीपल या वेरियस capital. इसे हम कहेंगे एक capital का यूज़ हम कई पर्पस के लिए यहाँ पे कर सकते हैं, मल्टीपल पर्पस हम उसे यहाँ पे कर सकते हैं और उसका यूज़ कर सकते हैं। जहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी है, इलेक्ट्रिसिटी यहाँ पे हम जब लेंगे तो उससे हम फ़ैन भी चला सकते हैं, ट्यूबलाइट भी चला सकते हैं, गीज़र चला सकते हैं, हम हीटर चला सकते हैं, हम सभी मल्टीपल यूज़ इलेक्ट्रिसिटी से कर सकते हैं। जिस तरह से कॉइल है उसका यूज़ हम मल्टीपल यूज़ के लिए कर सकते हैं। व्हीकल है, व्हीकल का यूज़ मल्टीपल रीज़न के लिए बनाए जाते हैं और उसका पर्टिकुलर यहाँ पे व्हीकल का यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पे मल्टीपल वेरियस capital यहाँ पे शो करता है कि हम उसका यूज़ मल्टीपल रीज़न के लिए हम उसे यूज़ कर सकते हैं, बट यहाँ पे पर्टिकुलर यूज़ यहाँ पे उसी प्रोजेक्ट को उसी पर्पज़ के लिए ही यूज़ किया जाएगा। तो इन डिफरेंस यहाँ पे जो है ये यूजेस का यही दिखाता है, एक पर्टिकुलर और मल्टीपल यूजेस क्या है। तो इस तरह से टाइप्स ऑफ capital को हम प्रेजेंट करने के बाद हमें तीन टाइप्स मिले अकॉर्डिंग टू ओनरशिप। ओनरशिप यहाँ पे प्राइवेट या कैपिट-, capital को माना जाएगा या पब्लिक capital माना जाएगा। सेकंड यहाँ पे अकॉर्डिंग टू ड्यूरेबिलिटी, जहाँ पे कांस्टेंट capital है या वेरिएबल capital है उसके सब टाइप यहाँ पे देखें। और थर्ड जो टाइप है वो कहता है अकॉर्डिंग टू यूजेस, जो पर्टिकुलरली यूज़ किया जाएगा या वेरियस या मल्टीपल यूज़ किया जाएगा capital के बतौर। तो इस तरह से आज के इस टॉपिक में हमने डिस्कस किया कि किस तरह से capital की एग्जैक्टली क्या उसकी वैल्यूज़ है, उसकी क्या मीनिंग होते हैं, जो इकोनॉमी के अंदर और भी बेहतर तरीके से फैक्टर of Production को बढ़ाने में capital का कितना अहम रोल यहाँ पर दिखाता है। जिस तरह से हमने देखे कि किस तरह से उसके फ्यूचर्स है, उसके फ्यूचर्स और भी हमें समझने के हेल्प हुई कि किस तरह से उसकी वैल्यू capital की कि, किस तरह से बनी, और उसी के साथ हमने टाइप्स ऑफ capital देखे। और इसी के साथ आने वाले नेक्स्ट वीडियो में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे एंटरप्रेन्योर एग्जैक्टली किस तरह से यहाँ पे हमें पता चलता है कि किस तरह से land, labour, capital इन तीनों फैक्टर को एक सही ट्रैक में लाने की कोशिश यहाँ पे एंटरप्रेन्योर करता है, जो आने वाली वीडियो के साथ हम उसे क्लियर करेंगे। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। Thank you.